परिचय।
हेलो माँ, मैं वादे के अनुसार आई हूँ। चलो मूवी देखने चलते हैं।
विदुषी, तुम्हें आधे घंटे इंतज़ार करना होगा। मुझे इस चित्र को पूरा कर लेने दो।
ठीक है माँ, मैं इंतज़ार कर सकती हूँ। माँ, मुझे बताओ कि आप इतनी बड़ी इमारतें और इनके अंदरूनी हिस्सों के चित्र कैसे बना लेती हैं?
इन उपकरणों की सहायता से विदुषी,
माँ, ये ठीक वैसे ही हैं जिनका उपयोग मैं ज्यामिति की कक्षा में करती हूँ।
अब तुम समझी कि गणित वास्तुकला के लिए कितनी महत्वपूर्ण है।
हाँ माँ, मैं समझ गई।
इस पाठ के अंत में आप प्रायोगिक ज्यामिति के बारे में जानेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। एक वृत्त खींचना, एक रेखा खंड की रचना करना, एक रेखा पर लंब खींचना, एक रेखा खंड का लंब समद्विभाजक खींचना, एक कोण का समद्विभाजक खींचना, कोणों की रचना करना, वृत्त की रचना करना। एक वृत्त दो आयामी आकृति होती है। प्रत्येक वृत्त का एक केंद्र होता है। एक वृत्त की परिधि और केंद्र के बीच की दूरी त्रिज्या कहलाती है। एक वृत्त के केंद्र से होकर जाने वाला रेखाखंड, जिसके दोनों सिरे वृत्त की परिधि को छूते हैं, वृत्त का व्यास कहलाता है। एक वृत्त का व्यास उसकी त्रिज्या से दुगना होता है। एक प्रकार यानी कंपास की सहायता से हम एक वृत्त खींचते हैं। प्रकार दो भुजाओं वाला एक उपकरण है, जिसमें एक भुजा स्थिर होती है, जबकि दूसरी भुजा पेंसिल के साथ स्वतंत्रतापूर्वक घूमती है। आइए हम प्रकार का उपयोग एक वृत्त, दो प्रतिच्छेदी वृत्त तथा तीन संकेंद्री वृत्त खींचने के लिए करें। एक वृत्त। आइए हम तीन सेंटीमीटर की त्रिज्या वाला एक वृत्त खींचते हैं। चरण एक। प्रकार को रूलर यानी फुट्टे पर रखिए तथा तीन सेंटीमीटर की माप तक फैलाइए। चरण दो। प्रकार के नुकीले सिरे की सहायता से वृत्त का केंद्र बिंदु बनाइए। चरण तीन। वृत्त के केंद्र पर प्रकार के एक सिरे को स्थिर रखते हुए पेंसिल वाली भुजा को चारों ओर घुमाइए।
देखिए, वृत्त बन गया है। वृत्त की परिसीमा यानी परिधि पर स्थित सभी बिंदु वृत्त के केंद्र से समान दूरी पर होते हैं। दो प्रतिच्छेदी वृत्त। प्रतिच्छेदी वृत्त समान त्रिज्या वाले भी हो सकते हैं और नहीं भी। चलिए प्रतिच्छेदी वृत्त खींचते हैं। चरण एक। चार सेंटीमीटर की त्रिज्या वाला एक वृत्त खींचिए। चरण दो। पाँच सेंटीमीटर की त्रिज्या वाला एक वृत्त इस तरह खींचिए कि ये पहले वृत्त से होकर गुजरे। अब हमारे पास दो प्रतिच्छेदी वृत्त हैं। तीन संकेंद्री वृत्त। संकेंद्री वृत्त वे वृत्त होते हैं जिनके केंद्र बिंदु समान होते हैं, किंतु त्रिज्याएँ भिन्न होती हैं। आइए अब हम दो, तीन और चार त्रिज्याओं वाले तीन संकेंद्री वृत्त खींचते हैं। चरण एक। सबसे पहले केंद्र बिंदु अंकित कीजिए तथा एक दो सेंटीमीटर की त्रिज्या वाला एक वृत्त खींचिए। चरण दो। उसी केंद्र बिंदु से तीन सेंटीमीटर की एक भिन्न त्रिज्या वाला एक अन्य वृत्त खींचिए। चरण तीन। पुनः उसी केंद्र बिंदु से चार सेंटीमीटर की एक भिन्न त्रिज्या वाला एक अंतिम वृत्त खींचिए। हमारे पास अब तीन संकेंद्री वृत्त हैं। रेखाखंड की रचना। दो अंत बिंदुओं वाला एक रेखाखंड एक रेखा का मापने योग्य हिस्सा होता है। एक रेखाखंड की रचना करने के लिए हम एक रूलर और एक प्रकार का उपयोग करते हैं। आइए हम एक पाँच सेंटीमीटर की लंबाई वाला एक रेखाखंड खींचते हैं। चरण एक एक लंबी रेखा एम खींचिए। चरण दो, इस पर एक बिंदु X अंकित कीजिए। चरण तीन, प्रकार को एक रूलर पर रखिए तथा इसे पाँच सेंटीमीटर की माप तक फैलाइए। चरण चार, प्रकार के नुकीले सिरे को बिंदु X पर रखिए। रेखा पर स्थित एक बिंदु Y पर एक निशान बनाने के लिए पेंसिल वाली दूसरी भुजा को घुमाइए। अब हमारे पास एक रेखाखंड XY है, जिसकी लंबाई पाँच सेंटीमीटर है।
मान लीजिए कि एक छह सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड दिया गया है। हम उसी माप का एक दूसरा रेखाखंड एस टी बनाना चाहते हैं। रूलर का उपयोग किए बिना हम ये कैसे करेंगे? चरण एक। PQ को मापने के लिए प्रकार का उपयोग करें। चरण दो। एक लंबी रेखा L बनाएँ। इस पर एक बिंदु S चिन्हित करें। चरण तीन। प्रकार के नुकीले सिरे को बिंदु S पर रखें। रेखा पर बिंदु T चिन्हित करने के लिए पेंसिल वाली दूसरी भुजा को घुमाएँ। अब हमारे पास एक रेखाखंड ST है, जो कि रेखाखंड PQ की एक प्रति है। एक रेखा पर लंब की रचना। एक रेखा पर उसका लंब उसे एक समकोण पर काटता है। एक रेखा पर लंब को दो तरीकों से खींचा जा सकता है। पहला, रेखा पर स्थित एक बिंदु से होकर और दूसरा, रेखा के बाहर स्थित एक बिंदु से होकर। आइए दोनों तरीकों से लंब की रचना करना सीखें। रेखा पर स्थित एक बिंदु से होकर लंब खींचना। चरण एक। एक लंबी रेखा एम की रचना कीजिए। चरण दो। इस पर एक बिंदु ए को चिन्हित कीजिए। चरण तीन। बिंदु ए को केंद्र के रूप में लेकर तथा कोई भी त्रिज्या वाला एक चाप खींचिए, जो एक रेखा एम को दो बिंदुओं सी तथा डी पर काटता है। चरण चार। सी ए से अधिक लंबाई की त्रिज्या तथा सी को केंद्र के रूप में लेकर पहले चाप के ऊपर एक चाप खींचिए। चरण पाँच। वही त्रिज्या तथा डी को केंद्र के रूप में लेकर पहले चाप के ऊपर एक अन्य चाप खींचिए। चरण छह। दोनों चापों के प्रतिच्छेदन बिंदु को ई से अंकित कीजिए। चरण सात। रूलर की सहायता से बिंदु ई तथा बिंदु ए को मिलाइए। ई ए रेखा एम का लंब है। रेखा से बाहर स्थित एक बिंदु से होकर लंब डालना। चरण एक। एक लंबी रेखा एम खींचिए। चरण दो। इसके ऊपर एक बिंदु ए अंकित कीजिए।
चरण तीन। किसी भी त्रिज्या तथा बिंदु ए को केंद्र के रूप में लेकर एक रेखा M को दो बिंदुओं C तथा D पर काटने वाला एक चाप खींचिए। चरण चार। C D की लंबाई के आधे से अधिक त्रिज्या तथा C को केंद्र के रूप में लेकर पहले चाप के नीचे एक चाप खींचिए। चरण पाँच। वही त्रिज्या तथा डी को केंद्र के रूप में लेकर पहले चाप के ऊपर एक अन्य चाप खींचिए। चरण छह। दोनों चापों के प्रतिच्छेदन बिंदु को ई से अंकित कीजिए। चरण सात। रूलर की सहायता से बिंदु ई तथा बिंदु ए को मिलाइए। ए ई रेखा एम का लंब है। रेखा खंड के लंब समद्विभाजक की रचना करना। एक रेखा खंड का एक लंब समद्विभाजक इसे समकोण पर प्रतिच्छेद करता है तथा उसे दो बराबर भागों में विभाजित करता है। चरण एक। एक रेखा खंड एक्स वाई खींचते हैं। चरण दो। प्रकार पर एक्स वाई की लंबाई के आधे से ज़्यादा की एक त्रिज्या मापते हैं। चरण तीन। एक्स को केंद्र बिंदु लेकर रेखा खंड के नीचे और ऊपर एक चाप खींचते हैं। चरण चार। वाई को केंद्र बिंदु लेकर रेखा खंड के नीचे और ऊपर एक दूसरा चाप खींचते हैं। चरण पाँच। चाप के प्रतिच्छेदन बिंदुओं को ए तथा बी से अंकित कीजिए। चरण छह। डिवाइडर से OX तथा OY को मापें। OX बराबर OY चरण सात। कोणों XOB तथा YOB को मापिए। कोण XOB बराबर कोण YOB बराबर 90 डिग्री। अतः A B x Y का लंब समद्विभाजक है। आत्म मूल्यांकन एक रेखा खंड की रचना करने में सम्मिलित चरणों को उनकी संख्याओं से पहचानिए।
कोण के समद्विभाजक की रचना। एक कोण का समद्विभाजक इसे दो बराबर भागों में विभक्त करता है। आइए हम एक कोण समद्विभाजक की रचना करना सीखते हैं। चरण एक, कोण AOB खींचिए। चरण दो, ओ को केंद्र बिंदु मानते हुए एक चाप खींचिए, जो कोण की दो अर्धरेखाओं ओ ए तथा OB को क्रमशः P तथा Q पर काटता है। चरण तीन PQ की आधी लंबाई से अधिक एक त्रिज्या को मापिए। मापी गई त्रिज्या के साथ तथा P को केंद्र लेकर PQ के ऊपर एक चाप खींचिए। चरण चार, वही त्रिज्या लेकर तथा Q को केंद्र में लेकर PQ के ऊपर एक दूसरा चाप खींचिए। चरण पाँच, चाप के प्रतिच्छेदन बिंदु को C से अंकित कीजिए। O तथा C को मिलाइए। चरण छह, कोणों A O C तथा सी ओ बी को मापिए। कोण ए ओ सी बराबर कोण सी ओ बी। अतः ओ सी कोण ए ओ बी का समद्विभाजक है। कोण की प्रति की रचना। एक कोण की प्रति की रचना कैसे की जाती है, जिसकी माप हमें ज्ञात नहीं है। कोण ए ओ बी दिया गया है। चरण एक, कोई भी त्रिज्या लेकर तथा ओ को केंद्र मानते हुए एक चाप खींचिए, जो कोण की दो अर्धरेखाओं ओ ए तथा ओ बी को क्रमशः P तथा Q पर काटता हो। चरण दो, L लंबाई की एक रेखा खींचिए तथा उस पर एक बिंदु S अंकित कीजिए। चरण तीन ओ क्यू त्रिज्या तथा S को केंद्र लेकर एक चाप खींचिए, जो रेखा L को T बिंदु पर काटता है। चरण चार पी क्यू त्रिज्या लेकर तथा T को केंद्र मानते हुए एक चाप खींचिए, जो पिछले चाप को R पर काटे।
चरण पाँच, आर से एस को मिलाइए। कोण आर एस टी बराबर कोण ए ओ बी कोणों की रचना करना। आइए अब एक एक करके कुछ विशेष कोणों की रचना करते हैं। 30 डिग्री के कोण की 60 डिग्री के कोण की और 120 डिग्री के कोण की 30 डिग्री का कोण। चरण एक एक लंबी रेखा एम खींचिए। चरण दो, इस पर एक बिंदु Q अंकित कीजिए। चरण तीन, कोई भी त्रिज्या लेकर तथा Q को केंद्र मानकर एक चाप खींचिए, जो रेखा M को बिंदु R पर काटती है। चरण चार, वही त्रिज्या लेकर तथा R को केंद्र मानकर एक चाप खींचिए, जो रेखा M को Q पर काटता है। चरण पाँच, चाप के प्रतिच्छेदन बिंदु को P से अंकित कीजिए। चरण छह, P से Q को मिलाइए। चरण सात, कोण को समद्विभाजित कीजिए। चरण आठ, कोणों PQS तथा SQR को मापिए। कोण PQS बराबर कोण SQR बराबर 30 डिग्री 60 डिग्री का कोण। चरण एक एक लंबी रेखा M खींचिए। चरण दो, इस पर बिंदु Q अंकित कीजिए। चरण तीन, कोई भी त्रिज्या लेकर तथा बिंदु Q को केंद्र मानकर एक चाप खींचिए, जो रेखा M को बिंदु R पर काटता है। चरण चार, वही त्रिज्या लेकर तथा बिंदु R को केंद्र मानकर एक चाप खींचिए, जो रेखा M को बिंदु Q पर काटता है। चरण पाँच, चाप के प्रतिच्छेदन बिंदु को P से अंकित कीजिए। चरण छह, P से Q को मिलाइए। कोण PQR निर्मित हुआ 120 डिग्री का कोण। चरण एक एक लंबी रेखा M खींचिए। चरण दो, इस पर बिंदु Q को अंकित कीजिए।
चरण तीन। कोई भी त्रिज्या लेकर तथा बिंदु Q को केंद्र मानकर एक चाप खींचिए, जो रेखा M को बिंदु R पर काटता है। चरण चार। वही त्रिज्या लेकर तथा बिंदु R को केंद्र मानकर एक चाप खींचिए, जो पहले चाप को बिंदु S पर काटता है। चरण पाँच। वही त्रिज्या लेकर तथा बिंदु S को केंद्र मानकर एक चाप खींचिए, जो पहले चाप को बिंदु P पर काटता है। चरण छह। P से Q को मिलाइए। कोण PQR निर्मित हुआ। आत्म मूल्यांकन निम्नलिखित विवरणों का मिलान उनके संबंधित विकल्पों से कीजिए। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएँ। वृत्त की रचना करना, रेखाखंडों की रचना करना, एक रेखाखंड के लिए एक लंब की रचना करना, एक रेखाखंड के एक लंब समद्विभाजक की रचना करना, एक कोण समद्विभाजक की रचना करना, कोणों की रचना करना।